आज इस वीडियो में मैंने खुद का घर खरीदने के एक छोटे से सिर्फ तीन शब्दों के महाशक्तिशाली श्री विष्णु मंत्र के बारे में बताया है जो विष्णु भक्तों की खुद का घर पाने की मनों कामना पूरी करने की क्षम्दा रखता है इसके पूरुवके वीडियोस में मैंने विष्णु भग्वान के खुद का मकान पाने के चमतकारी मंत्रों के बारे में जानकारी दी थी इस वीडियो में बताया हुवा छोटा सा मंत्र उन मंत्रों जितना ही शक्तिशाली है अगर आपको यह वीडियो पसंद आचाएगा तो कृपिया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंट नोटिपिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें यह मंत्र श्री विष्णू सहस्त्र नाम क्षोत्र याने भगवान मिष्णू के एक हजान नामों के क्षोत्र में वर्नित प्रभुक के नाम श्री वास इस नाम पर अधरित है पिछले वीडियोज में मैंने उन नाम मंत्रों के बारे में प्रचंड शक्ति के बारे में बताया है जिनका जाप करने से विशिष्ट हेतु और उड़ेशों की पूर्ति की जा सकती है अब मैं आपको इस मंत्र का अर्थ बताऊंगी ध्यान से सुनिए मैं विश्णु भगवान को नमन करता हूँ जिन में लक्ष्मी वाता का निवास है इस मंत्र का जाप आप किसी भी दिन से शुरू कर सकते हो इस मंत्र के साथ विशिष्टनियम और बंधन जुड़े हुवे नहीं है केवल विश्णु भगवान पर अदुड़ भक्ती होना अनिवारिया है खाने पीने संबंदीत कोई भी बंधन नहीं है लेकिन स्वेच्छता का पालन करना आवश्च है और महिलाओने अपने मासिक धर्म के काल में इस मंत्र का जाप नहीं करना चाहिए साधक इस मंत्र का जाप हर दिन लगभग एक ही समय पर कम से कम सकता 20 बार कर सकता है याने आप सवेरे मंत्र के जाप कर रहे हो तो हर दिन सवेरे ही मंत्र का जाप करे या शाम के समय आप मंत्र का जाप कर रहे हो तो शाम के समय ही मंत्र का जाप करे जो लोग इस मंत्र का कुछ पुरुव निर्धारित दिनों के लिए जाप करना चाहते है वह एक संकल पर लेकर वैसा कर सकते है मंत्र ओम श्रीवासाय नमहा ओम श्रीवासाय नमहा प्रभू सबका कल्यान करेंगे